जिले का कमान सम्हालने के बाद बुदुवार को SSP दिनेश कुमार मेडिया से रूबरू हुए पुलिस लाइन के सभागार में आयोजित कारिक्रम में SSP दिनेश कुमार पी ने कहा कि त्री स्तरिय पंचायच चुनाओं को सकुषल संपन कराना प्रशाशन की प्रात्मिकताओं में शामिल है कोविट प्रोटोकॉल का पालन कराते हुए चुनाओं को संपन कराया जाएगा इसी के साथ SSP ने बताया कि बड़ा जिला होने के कारण अतरिक्त फोर्स मंगाई जाएगी जिससे कोई भी दिक्कत ना होनी पड़े इस संबंद में गोरगपुर नीउस से बात करते हुए SSP दिनेश कुमार पी ने कहा देखिए पंचाय चुनाओं को लेके हम लोग काफी सतर्क हैं यहाँ पे 20 ब्लाकों में चुनाओं है पंचाय चुनाओं है और हमारे 22 थाने इसमें प्रभावित हैं हम और DM मौदे के द्वारा लगातर फील्ड विसित किया जा रहा है जितने भी अतिसम्मेदनशील प्लस अतिसम्मेदनशील की श्रैणी में जितने भी मध्दान केंद्र आ रहे हैं वहाँ पे लगातर हम ब्र्हमन कररे हैं और अपने अधिनस्तों को भी उनको इसेंश कर रहे हैं खरकार की प्रात्मिक्ता ही है कि जो निस्पक्ष एवं शांत्पून्ट चुनाव हैं उसके लिए जो काम करना उस सब हम कर रहे हैं जहां तक के सेंसिटीव वह हैं वहां पे जो हिस्ट्री शीटर एवं जो कुराफाथी तत्य हैं उनकी किलाफ कारवाई कर रहे हैं रेट कार्ड भी हम लोग तार्गेट टाइडेंटिफिकर करके बाद रहे हैं जो भी कुराफाथी करेगा उनकी किलाफ सकती से कारवाई की जाएगी और जो आम जन्ता को सुरक्षा दीज़े यह सब जगे से इसे रेंज से फॉर्स गवर्चपूर को मिलेंगे और जनपदों से गवर्चपूर को फॉर्च दिगा जाएगा और पर्याद फॉर्स लगाए जाएगा हर जगए पुलिस मौजूद रहेगी और एक सव परसेंट साम्कून चुनाओ रहेगे जिए इसमें कहीं न कहीं पब्लिक के बीश में तोड़ा सा डिलापन आ गया है क्योंकि जो काफी दिन से बीश में कुरोणा लगबग नियुनतम स्थिती में पहुंच गया था फिर से सेकेंड वेव आया है गोरकपूर जनपद में लगातार पिछले 10 दिन में कुछ केसे बढ़तेजी से बढ़ने का हुआ है कि हम लोग लगातार पुब्लिक के बीश में जा रहा है और मास्क पेनने की एवं सोचल डिसेंस मेंटेन करने की आगर कर रहे हैं आगे से सकती से चलान किया जाएगा और जो कुछ भी यह महामारी के इस वक्त पर लापरवाई करेंगा उनकी किलाव सक अभी से कार बाइवी के यहाईगा